नमस्कार, janmat ki pukar में आपका स्वागत है। दिल्ली पुलिस ने हरियाणा के एक वांटेड अपराधी को किया गिरफ्तार। दिल्ली पुलिस के वेस्ट रेंज दो क्राइम ब्रांच की टीम ने हरियाणा के पटौदी थाने में दर्ज एक जबरन वसूली के मामले में वांटेड एक अपराधी को गिरफ्तार किया है। आरोपी का नाम अनूप है। वह हरियाणा के पटौदी में स्थित एसडीजेएम अदालत द्वारा 10 नवंबर 2023 को जारी आदेश के अनुसार घोषित अपराधी था। शिकायतकर्ता नरेंद्र को देवेंद्र देवा नामक व्यक्ति से धमकी भरा फोन आया था। देवेंद्र देवा ने नरेंद्र से पैसे मांगे थे। नरेंद्र की शिकायत पर पुलिस ने मामला दर्ज किया था। इस मामले में कई लोगों को गिरफ्तार किया गया। हालांकि अनूप को बाद में जमानत मिल गई थी, लेकिन वह अदालत की कार्यवाही में शामिल नहीं हुआ। इसके बाद उसे घोषित अपराधी घोषित किया गया। पुलिस को गुप्त सूचना मिली थी कि अनूप नजफगढ़ के गोपाल नगर में किसी से मिलने आएगा। इस सूचना के आधार पर पुलिस ने एक विशेष टीम का गठन किया। इस टीम का नेतृत्व इंस्पेक्टर पवन सिंह कर रहे थे। टीम में sub inspector Anuj Chhikara, sub inspector Kuldeep Singh, assistant sub inspector Ravinder Om, head constable Ravinder, Ashok, Pawan, Sohit, Pramod, constable Manoj और कांस्टेबल काजल शामिल थे। पुलिस ने आरोपी अनूप को गिरफ्तार कर लिया। आरोपी अनूप देवेंद्र देवा का सहयोगी था। देवेंद्र देवा पूर्व विधायक भरत सिंह की हत्या के मुख्य आरोपियों में से एक था। आरोपी अनूप पहले तेरह मामलों में शामिल था।
अगर आपने हमारा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। तो मिलते हैं फिर किसी और खबरों के साथ। नमस्कार।